नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है ईनुओल अक्रवाल और आज हम लोग स्कॉल करने वाले हैं दो नुमरिकल क्वेशन एक नुमरिकल क्वेशन होगा, क्लास C कॉम्टेशन के उप़र और दूसरा क्वेशन होगा, वो हमारा होगा डायोड सेरकेट्स के उप़र तो इससे आपके क्या होगा पूर जो चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगा चले शुरू करते हैं हेलो अगे इन फ्रेंट्स तुम लोग बात कर रहे थे नुमेरिकल क्वेशन की ठीके आगे बढ़ने से पहले मैं आपको अपने बारे में कुछ बता दू मैं इस वक्त एंटक कर रहा हूं पावल टॉनिक से फ्रॉम एनाइटी तरेची गेट 2016 मैंने 586 रैंक स्कोर करी थी और इस वक्त में बजाज आटो मुबील्स में प्लेस हो गया हूं तो आए दोस्तो अब शुरू करते हैं अपना टॉपिक हमारा जो पहला क्वेशियन है दोस्तों गुए डायोट सब्सक्राइट के ऊपर यह वही डायोट सब्सक्राइब आपको अपने पिछले लेक्शर से सुनहां बताया था तो उसमें इसमें क्या दे रखा है हमको एक 1 की वेलू दे रखी है सम्-10 और C की पर दे रखी है सम 100μF, ठीक है, हमको input DC voltage दे रखी है 100V, अब यह लोग क्या कह रहे हैं, यह लोग कह रहे हैं, कि हमको resonant frequency पताओ कितनी होती है, आप जानते हैं, measurement frequency, omega 0 is equal to 1 by root LC होती है, तो आप इसको easily निकाल सकते हैं, formula से, ठीक है, यह दे रखा है आपको formula, L आपको पता है, 10mH, C आपको पता है, 100μF, तो आपने omega निकाल लिया, ठीक है, दूसरा इनका पार्ट है, conduction time का, कि इस diode का conduction time कितना होगा, ठीक है, तो आप इस waveforms पर देखिए, यह waveforms में आपको पहले भी समझा चुका हूँ, तो आपका जो diode है, वो यहां तक connect कर रहा है, ठीक है, तो इसके बाद डायोड आपका off हो जा रहा है, तो यह क्या है, omega t, omega 0 t is equal to pi के बराबर है, तो यहां से आप निकाल लेंगे, अगर आप t की value, तो पाई root LC आ रही थी, आ अपने फिर से L की value रखी और फिर से C की value रखी, पाई की value आपको पता है, तो इसम 3.14 milliseconds आ गया, ठीक है, अब उसका next part है, वो कहता है, voltage across diode during off state, अब यहां देखिए, कि जब डायोड बंद हो जाएगा, तो इसका across voltage कितनी रहीगी, तो अगर मैं KVL लगा हूँ उसमें, तो VD की value आप निकालेंगे KVL से, Vs minus Vl and minus of Vc, ठीक है, यह निकलेंगी value, लेकिन आप देखेंगे, अगर आप इसमें, कि इस point के क्या हो रहा था, आपका जो inductor था, totally discharge हो जा रहा था, तो यहां पे क्या हो रही थी, जो value हो थी, आपकी voltage की inductor की voltage है, वो एकदम से collapse कर गया, ठ बचा Vs, Vs के हैं, 2Vs के बराबर, sorry, बचा Vc, तो Vc है आपका 2Vs के बराबर, तो जब आप KVL लगाएंगे, Vs minus 2Vs करेंगे, तो आपको मिल जाएगा voltage यह, ठीक है, अब देख सकते हैं, हमने इसको Vt मान रखा है, तो आप जब आप सू करेंगे, Vt plus Vc is equal to Vs, तो यहां अब दूसरे question के बात करते हैं, दूसरे question में क्या देखा है, circuit blue employs a commutation technique for thyristor, DC input voltage एक circuit है, हमको दीचे दे रखा है, जिसमें हम लोगा क्या है, एक commutation technique इसमाल हो रही है, अब क्या है, या तो आपको आपको नाम दे रखा होगा commutation technique का, पर जो अपना question आएगा, या पर नाम दे रखा है, आपको आपको आइंटिफाई करना पड़ेगा, कि यह क्या है, कौन सा कॉम्टिशन है, class D, class B, class C, तो आपको identify करना पड़ेगा, तो यहां पर हमको दे रखा है, R1 दे रखा है, सम 40 ohms, R2 दे रखा है हमको सम 5 ohms, DC input voltage दे रखी है, ऐसा, 100 volts, और हम लोग को क्या पूछा है, पहला question पूछा है, peak value of current for both the thyristors, अब इस thyristor और इस thyristor की peak value है, वो हमको निकाल लिए, तो अगर मैं इसके waveforms की बात करूँ, तो इसके waveforms हुआ करती थी, यहां पड़ा का, तो यहां देखिए, तो मेरा चुब थ तो यहां आज पीक value है, यहां पीक value ज्यादा है, इस से, ठीक है, तो हम स्कोलेंगे, क्योंकि आप जब तार इसा चार्ज हो रहा था, ठीक है, इनिशली अचार्ज था, लेकिन बागी सारे case के लिए, ऐसा case बन रहा था, कि आपका क्या पहले से चार्ज मिल रहा था, तो यह आपका क्या की से, आगे इस तरह की सी, विफॉंस बनती जाएंगे, स्टेडी शेक लिए अगर बात करने तो, तो आपका जो current है, peak current हो यह है, ठीक है, तो आपने क्या करना है, इस पे value पूट करना है, आपका peak current ही हो गया, आपको Vs पता है, आपको R1 बता है, आपक जाएंगे होगी, फरक से वितना है, कि यह 2 by R2 था, यह 2 by R1 है, से वितना फरक है, बाकी सब कुछ सेम है, ठीक है, तो आपने इसमें भी value पूट कर दी, जब इसमें पूट करिया आपने values, तो आपका आया 42.5 amperes, ठीक है, तो यह आपके आगे current की values for both the thyristors, peak current की values, आप द तो obviously बात है, जो दूसर थारसर है, वो आपको ज़्यादा rating में खरीदना पड़ेगा, अगर आप class C competition की बात करें तो, ठीक है, अब यहाँ देखिए, अब इसका next part है, capacitance required, यह जो capacitance है, इसकी अमको value ने दी हुई है, इसकी value निकाल नहीं है, ठीक है, लेकिन हमको एक condition दे र है, अब आपको क्या नकाल नहीं है, तो और इसके लवाँ एक ची दो देखिए, आपको safety factor, safety factor के बाराबर मैं आपको बताया था, तो वह भी आपको 1.5 दे रखा है, ठीक है, तो यहाँ देखिए, अब तो आपको दे रखा TQ1 and TQ2 दे रखा है, तो जब का मैं बात करूं, circuit turn-off time की, तो आप जानते है, circuit turn-off time क्या होता है, safety factor into TQ1, मैं आपको बताया था, कि जितना actual, जो किसी भी थायरसर का, actual turn-off time है, उससे कुछ ज़्यादा ही circuit turn-off time होना चाहिए, तब ही आपका जो थायरसर है, वो accommodate हो पाएगा, turn-off हो पाएगा, वरना नहीं हो पाएगा, तो अच्छनल circuitry में क्या होता है, कुछ inductive effect की विजह से, कुछ circuit का आपता है, कुछ inductance होता है, उसके विज़े से, actual, जो कमपेशन टायम है, उससे क्या होता है, डिले हो सकता है, इसलिए कुछ safety factor आपको रखना परता है, तो मैं रेसको माल लिया 1.5, ठीक है, तो 1.5 x 20 आपका R1C, LN2, तो आपने ऐसा C की value निकाली, C की value आपकी यह आगई, आपने values put करी, तो आपका आगए 8.656μF, TCM2 के लिए भी आपना put करा, वहाँ भी आपने values put करी, तो आपका आपका capacity 2.164μF, अब देख रहे हैं, कि same capacity की दो-दो value है, तो आपको कौन सी value चूज करना है, इस पे कोई फरक नहीं बढ़ेगा, ठीक है, लेकिन अगर आप lower value चूज कर लेंगे, तो इस पर फरक पर जाएगा, अगर आपने value अगर यह चूज करी, तो क्या होगा, यह स्कंडिशी को satisfy नहीं कर पाएगा, और आपका capacity जीता required है, जतना उसको voltage maintain रखना है, for the competition time, on the circuit turnoff time अगर बात करूँ फदल है, तो क्या होगा, वो अपनी जो demand है, वो पूरी नहीं कर पाएगा, तो अगर नहीं कर पाएगा, ठीक है, लेकिन यह चूज कर जाएगा, यह इस से भी जादा रखूँगा, यह यह चूज करूँगा, तो दोनों में वो condition satisfy हो जाएगी, ठीक है द से लावा मुझे फॉलो कर सकते हैं, उपर एक फॉलो टैप दे हुआ, उसको प्रेस करके, से लावा एक नीचे लिंक दे रखा, इस लिंक आस्तमाल करके भी आ मुझे फॉलो कर सकते हैं, और आप हमारी Unacademy Learning App पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, यह हमारा YouTube चैनल है Unacademy Engineering Students, इसमें आप सब्सक्राइब करके भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आप सब्सक्राइब कर दीजी, वहाँ भी मेरे lectures पड़े हुए, और बागी सारे educators की भी lectures आपको देखने को मिल जाएंगे, आन्त मैं मैं आपको धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मेरा lecture सुन नेक्स लेक्चर में हम लोग बात करेंगे, क्लास डी कॉमेंटिशन की, तो मैं मैं देखने नेक्स लेक्चर में, बाबाई, थैंक यू